A very good afternoon to all of you. आज की भागती दौड़ती ज़िंदगी में किसके पास इतना वक्त है कि खुद के लिए खूब सारा वक्त निकाल कर, खूब सारे पैसे खर्च करके पार्लर जाए और एक अच्छी सी Body Massage ले। लेकिन स्टिल आज के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है कि खुद को रिलैक्स फील कराया जाए। So pamper yourself to make yourself feel good, क्योंकि इससे आपको एक ऐसी खुशी मिलती है जिसका आप अंदाज़ा तक नहीं लगा सकते। तो Body Massage हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, जिसे हमें खुद ही परफॉर्म कर लेना चाहिए। ये एक ऐसी टेक्निक होती है जिससे आप अपने मसल्स को, अ, काफ़ी स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, साथ-साथ काफ़ी रिलैक्स भी फील कराते हैं। तो आज इसी के बारे में हम बात करेंगे अपनी नेचुरोपैथ Payal Sinha के साथ, जो हमेशा की तरह यही मानती हैं कि रूट, फ्रूट्स एंड हर्ब्स आपकी स्किन पर मैजिक कर सकते हैं।
हुँ, हुँ।
सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है पायल जी।
Thank you.
Payal ji, आज के टाइम में खुद को इंसान जब रिलैक्स फील नहीं करा पाता है तो इनफैक्ट बहुत सारा स्ट्रेस आता है, बहुत सारी टेंशन आती है, लेकिन इन सब से बचने के लिए बहुत ज़रूरी है कि खुद को पैम्पर किया जाए।
Hmm. Hmm, hmm. Hmm. Hmm.
उसके काफ़ी सारे तरीके होते हैं, उन्हीं में से एक होती है Body Massage.
Hmm. Hmm, hmm.
तो कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे घर पर बैठे-बैठे Body Massage की जा सके?
हुँ, ये आपने सही कहा कि घर पे बैठे-बैठे।
जी।
मेरा ये बिल्कुल भी इस फ़ेवर में हम नहीं कहेंगे कि आप गए, आप थके हुए हैं, आपको स्ट्रेस लग रहा है, आप गए पार्लर में जाके आपने करा लिया।
जी।
आपने वहाँ पे जो करा लिया, आपने कुछ और टेंशन्स माइंड में आ गए, आप पूरी तरह से रिलैक्स नहीं हो पाए।
हम्म। जी।
इसलिए वही वाली बात आ जाती है कि आप अपने को खुद केयर करेंगे, अच्छी भी होगी, हाइजीनिक भी होगी और रिलैक्सेशन भी मिलेगा।
एग्जैक्टली।
अब आप कैसे करें कि आपकी जो अंदर की पूरी थकान है वो निकल जाए।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसके लिए सबसे पहले आप क्या करिए, जब भी आप Body Massage करने के लिए सोचिए कि आज हम अपने आप को मसाज करेंगे, तो सबसे पहले गर्म पानी में हाथ और पैर ज़रूर डिप कर दीजिए।
हम्म। जी।
जैसे आपने नमक के पानी में पैर डिप किए और ज़्यादा ज़्यादा पानी में और हाथ को डिप कर दिया।
हम्म, हम्म।
ज़्यादा डिप करने के बाद आप थोड़े से आपकी एक तो साफ़ हो गया और थोड़ा सा थकान निकल गई।
जी।
उसके बाद आप स्टार्ट कीजिए। अब उसके बाद क्या करिए, अब आप सोचिए कि हमने Body Massage करनी है, अपने को रिलैक्स करना है, तो क्यों ना रिलैक्स करने के पहले थोड़ा सा अपने को ऐसा काम करें कि ब्यूटीफुल भी हो जाए मामला।
हम्म, हम्म। जी।
अगर आप मैदा, दूध और चीनी का एक घोल बनाते हैं, बिल्कुल लस वाला बनता है वो, उसको पूरा चिपका दीजिए ऐसे करके, कोई ब्रश व्रश की जरूरत नहीं, लीजिए हाथ से पूरा चिपका दीजिए अच्छे से अपनी बॉडी पे, पूरा नेक वेक सब तरफ, जस्ट फेस को छोड़ के, फेस पे नहीं लगाना है।
हम्म। जी। ओके। जी, हाथों से चिपका देना। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अब आप थोड़ी देर में देखेंगे एकदम जैसे चिंगम की तरह चिपक जाता है आपके ऊपर, एकदम चिपका हुआ है, हम्म, एकदम चिपक गया।
हम्म, हम्म, हम्म। क्योंकि मैदा इज़ वेरी स्टिकी। हम्म।
अब आप किसी से नहीं, आप अपने आप छुड़ाइए उसको, आप अपने आप हथेली से ऐसे करके उल्टे डायरेक्शन में इसको छुटाइए।
हम्म, हम्म।
आपको छुड़ाने में बहुत मेहनत पड़ेगी, तो ऑटोमेटिक थोड़ा सा ब्लड सर्कुलेशन उसी समय फास्ट होगा। और साथ के साथ आप देखेंगे वो जो सफ़ेद मैदा थी ये मटमैली कैसे हो रही है, यानी कि आपकी स्किन का मैल भी छूट रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, ऑफ वाइट कलर का हो जाएगा।
तो इट्स कॉल्ड एक पंथ दो काज।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। तो कि भाई एक पंथ दो काज हो रहे हैं। अगर आपने मैदा, चीनी और दूध लिया, उसको अपनी बॉडी पे पेस्ट कर लिया पूरा और उसको आराम आराम से ऑपोजिट डायरेक्शन में उतारना है, फिर आप देखेंगे कि आपकी स्किन पर किस तरह की चमक आ जाती है और साथ साथ और भी बहुत सारे नुस्खे हो जाते हैं इसके लिए। वैसे अभी बात करेंगे अंजलि के साथ फोन लाइन पर। जी अंजलि।
हेलो।
हेलो।
जी अंजलि बोल रहे हैं। हमारी उम्र पचास साल है और मेरे चेहरे पे झाई बहुत पड़ गई है।
जी। हम्म हम्म।
गोल गालों पे दोनों पे झाई बहुत पड़ी हुई है, जबकि हमने इतना लगाते हैं, आलू घिस के लगाते हैं, एलोवेरा लगाते हैं, सब आपका करते हैं, जो कुछ देखते हैं वो करते हैं।
जी।
बहुत दिन से फ़ोन मिला रहे थे, नहीं मिल रहा था।
हम्म।
अब आप हमको बताइए कि हम क्या करें।
चलिए अभी क्या कर सकती हैं?
हाँ अंजलि, आप रात में, अंजलि आप रात में कुछ लगाती हैं सोते समय?
जी रात में नहीं लगाते हैं कुछ सोते समय।
अच्छा, ये आप जो कुछ अंजलि जो भी कर रही हैं, एक थोड़ा सा एज फैक्टर आ रहा है यहाँ पर 50 प्लस में जाएगा, कम होगा पर बहुत टाइम लगेगा।
जी। हम्म हम्म हम्म।
ये एक तो फैक्ट है कि आपकी झाइयाँ बहुत, सोचिए कि बहुत जल्दी क्या जल्दी भी नहीं जाएंगी।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
पहले स्टेज आएगी कम होंगी, पहली स्टेज होगी रुक जाएंगी, सेकेंड स्टेज पे थोड़ा सा स्लाइटली कम होंगी और उसके बाद नंबर आता है ग्लो का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये काफ़ी टाइम टेकिंग प्रोसीजर है।
हम्म। जी।
लेकिन आप एक चीज़ मिस कर रही हैं यहाँ पे, जब भी आप कोई भी ट्रीटमेंट दिन का ले रहे हो, रात में ज़रूर लगाइए। अब अंजलि आप रात में आज ही बना लीजिएगा नींबू ग्लिसरीन गुलाब जल, जस्ट इक्वल क्वांटिटी बना करके एक शेक करके बॉटल को अपने पास रख लीजिए।
हम्म। हम्म। जी।
सोते समय एक अच्छी सी लेयर लगाइए, पूरा अंडर आइज वगैरह सब तरफ लगेगा, लिप्स पे भी लगाइए, और सारा लगाने के बाद आप ये प्रोसीजर करिए, ठीक है ना।
हम्म हम्म। हम्म।
कोई मिरेकल नहीं होता है, लेकिन जब ये चीज़ कंटिन्यू हो जाती है दोनों मिला करके, रात का और सुबह का, तब आपको धीरे धीरे अंतर फील होने लगता
हम्म। एग्जैक्टली, क्योंकि इस उम्र में मुझे लगता है कि पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं एजिंग फैक्टर आ जाता है जिससे हम परेशान होने लगते हैं। लेकिन बहुत ज़रूरी है कि इस स्टेज को भी ज़िंदगी की समझा जाए। और जहाँ तक मैं जानती हूँ, मुझे लगता है कि inner beauty is more important than outer beauty.
है।
बाहर से खूबसूरत हर कोई दिखना चाहता है, लेकिन अंदर की खूबसूरती को कहीं ना कहीं भुला देते हैं।
कोई कंपैरिजन नहीं है इनर ब्यूटी का। इनर ब्यूटी तो अगर आपके पास इनर ब्यूटी है तो आउटर तो अपने आप आ ही जाएगी, लेकिन जो एफर्ट लेवल आउट के लिए दिखता है वो इनके लिए नहीं दिखता है।
जी। एग्जैक्टली। हम्म, बिल्कुल ठीक कहा पायल जी आपने।
<laughs>
अभी हम बात करेंगे एक और कॉलर के साथ, मानस हमारे साथ हैं जो हरिद्वार से, जिन्होंने हमें कॉल किया है। जी मानस।
हेलो मैम, मेरी एज ट्वेंटी इयर्स है, मैं हरिद्वार से बोल रहा हूँ और मेरे जो बाल हैं बहुत ज़्यादा वाइट हो रहे हैं आगे से और अब वो धीरे धीरे मतलब पीछे की तरफ भी जाने लग गए हैं।
जी। हम्म हम्म। ग्रे हेयर्स हो गए हैं, बहुत कम उम्र है, 20 इयर्स।
मानस, आप कुछ ट्रीटमेंट करते हो कभी हर्बल कुछ भी?
मैम एक बार आपने बताया था कि मेथी का पाउडर, आंवला और चाय की पत्ती का पानी बना के अपने सिर पे लगाना है।
हाँ हाँ हाँ।
मैं वो लगा रहा हूँ आजकल लगभग तीन हफ्ते से।
और
तो उससे कुछ फर्क लग रहा है आपको?
मैम थोड़ा सा मतलब थोड़ा ब्लैकिश तो आया लेकिन बहुत ज़्यादा फ़र्क मतलब अभी कुछ अभी
अभी आपने हीना नहीं लगाया मानस?
हम्म।
मैम मैंने अभी परसों ही लगाया था और उससे जो बाल हैं ऑरेंज हो गए हैं।
हम्म, ये आपने सही बताया कि ये जितना भी इन्होंने किया बिल्कुल सही किया।
हम्म। जी।
सिरप लगाया, थोड़ा सा शाइनिंग आया। अब आपने जो फर्स्ट हीना लगती है उसके बाद एकदम से लगता है ये क्या हो गया, बाल रेड हो गए, टेंशन हो जाती है, तो एकदम बाल लाल हो गए।
हम्म हम्म हम्म। जी।
कोई टेंशन मत लीजिएगा मानस, आपने जो अपनी मेहंदी बनाई थी, जैसे सपोज कीजिए बॉयज़ के हीना तो बहुत कम क्वांटिटी की लगती है, आपकी चार चम्मच अगर मेहंदी है तो आप छः चम्मच करीब सूखा Amla, जो सफ़ेद Amla मार्केट में आता है, उसको तवे पे भून लीजिएगा और मेहंदी और Amla दोनों को इक्वल मिलाने के बाद ऊपर से उसमें दो चम्मच कॉफ़ी और एक आधी चम्मच चीनी डाल दीजिएगा।
हुँ।
अब उसको बीट करके अपने बालों में लगाइएगा, साथ ही के साथ काले आंवले के रस में नींबू का रस मिला के कांच की शीशी में रख दें।
जी।
उसको जब भी टाइम मिले आप ऑल द टाइम हर समय आप लगाए रहिए।
हुँ।
ये देखिए, आप जो कर रहे हैं, बाल काले करना चाह रहे हैं, ये कोई डाई तो है नहीं कि आपने लगाया काला हो जाएगा, काला तो कभी भी नहीं होगा।
हुँ। हुँ, हुँ।
आपको सेटिस्फेक्शन लेवल होगा डार्क ब्राउन, ब्लैकिश ब्राउन आ जाएगा और बालों की क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाएगी।
हुँ। जी।
ये एक पक्की बात है कि ये जितनी चीज़ें आप कंटिन्यू करते रहेंगे तो थोड़े समय बाद आप देखेंगे बाल एकदम मस्त हो रहा है।
हुँ, लेकिन कोई भी अगर स्किन पर प्रॉब्लम होती है, हमारे हेयर से जुड़ी होती है, बॉडी से जुड़ी होती है, उसके लिए सब्र रखने की हम सबको बहुत ज़रूरत होती है, क्योंकि आज का हमारा लाइफस्टाइल ऐसा हो गया है कि हम लोग बहुत इम्पेशेंट होते जा रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
हमें चाहिए रिजल्ट्स एट नो कॉस्ट और वो भी बहुत जल्दी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। अगर आप कुछ कर रहे हैं तो उसके लिए थोड़ा सा सब्र रखिए, आपको रिजल्ट ज़रूर नजर आएगा। अभी बात करेंगे बबीता के साथ फोन लाइन पर। जी Babita.
Hello
Hello, good afternoon जी, बताइए।
good afternoon.
हम्म।
जी मैम मेरी बेटी के बारे में जानना है मुझे।
जी।
उसकी एज बारह साल है और उसकी नाक पे बहुत दाने हो गए।
हम्म, हम्म। ओके।
और उसके बाल सिल्की हैं, काफ़ी अच्छे बाल थे उसके, लेकिन एक साल से उसको मतलब बाल रफ रफ लग रहे हैं और उलझ भी बहुत जाते हैं।
ओके।
क्यों क्यों हो रहे हैं ऐसे रूखे? आपने जब एक कहा कि सिल्की थे तो रूखे क्यों लग रहे हैं, कोई रीज़न?
ये रफ लगने लग गए, उलझे उलझे और एकदम कटे कटे से बाल लगने लग गए। उसके ऑयल भी वो सरसों का तेल लगाती है।
हम्म, और स्टिल अभी बहुत छोटी हैं, 12 साल की हैं, इन्होंने कहा ऐसे चेंजेस नजर आ रहे हैं इन्हें।
हम्म। हाँ, पर ये आप ठीक कर रही हैं, आपने जो कहा कि सरसों का तेल लगा रही हैं और तब भी आपके कटे-फटे जैसे भी आपको ड्राइनेस फील हो रही, कुछ अच्छा नहीं लग रहा है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आप ऐसा करिए, एक तेल बनाइए, 12 साल की है, हीना बिल्कुल नहीं लगेगा अभी। सरसों का तेल में मेथी दाना, करी पत्ता और नीम की पत्ती, इन सब का पेस्ट बना करके धूप में रख दीजिए।
हम्म। जी।
फिर उसको आप छान लीजिए, जितना तेल उससे दुगना दही, दोनों को बीट कर लीजिए और हफ्ते में 3 बार इसकी अच्छी सी मसाज करिए, बहुत अच्छी सी, इतनी अच्छी मसाज कीजिए कि पूरा बाउल भर के वो बालों में सूख जाए।
हम्म। हम्म, हम्म।
उसके बाद एक हॉट टॉवल गर्म करके पानी में डुबो के निचोड़ के सारे बालों में लगा दें।
जी।
हफ्ते में जब आप 3 बार करेंगी तो आपकी ड्राइनेस 100% कम होने लगेगी।
एग्जैक्टली। अभी और बातचीत करेंगे कि Body Massage के लिए कौन-कौन सी चीज़ें और हेल्पफुल साबित हो सकती हैं और किन चीज़ों से अपने बॉडी पर मसाज की जा सकती है जो हमारे किचन में ही अवेलेबल हो। लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद so stay tuned and keep watching CallForCare. जब कभी भी हम एक Body Massage लेते हैं अच्छी सी या फिर खुद परफॉर्म करते हैं तो एक अलग ही फ्रेशनेस, एक अलग, अलग ही एनर्जी का एहसास होता है। तो जब कभी भी आपको ये फील हो रहा हो कि काफ़ी टेंशन है, काफ़ी स्ट्रेस है आपकी ज़िंदगी में, तो बस कुछ वक्त अपने लिए निकालिए, कुछ वक्त खुद के साथ गुजारिए। अगर आप और भी खूबसूरत और भी ग्लोइंग और आप और भी रिलैक्स्ड फील करना चाहती हैं तो बहुत ज़रूरी है इन सारी चीज़ों के लिए कि अपने घर पर अपने साथ भी वक्त बिताया, बिताया जाए और ख़ुद के लिए कुछ एक चीज़ों को फॉलो किया जाए, जैसे कि हम बात कर रहे हैं आज Body Massage के बारे में। अभी बात करेंगे अनीता के साथ फोन लाइन पर। जी अनीता।
Hello.
Hello, good afternoon Anita ji.
Afternoon both of you.
Ji, good afternoon.
Good afternoon.
सबसे पहले प्रज्ञा वालों से ये कंप्लेंट है हमको, हमारी कॉल नहीं ली जाती कानपुर वालों की, भैया क्या बात है।
हम्म। कानपुर वालों की कॉल नहीं आती, चलिए आज आ गई है, हमारा सौभाग्य है कि हम आपसे बात कर रहे हैं। बताइए।
पायल जी से बहुत दिनों बाद बात कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है।
हमें भी बहुत अच्छा लग रहा है कि हम आपसे बात कर रहे हैं। बताइए क्या सवाल है आपका?
पायल जी हमको ये है कि मेरे बाल बहुत ड्राई रहने लग गए हैं, तो इस मौसम में हमको क्या करना चाहिए, प्लीज़ मेरे को फ़ोन पे बता दीजिए, हमारी लाइट चली गई है।
चलिए आप फोन पर हमारे साथ बने रहिए, बताइए कि क्या कर सकती हैं ये।
अच्छा, अच्छा। उम, का आप अनीता बोल रहे हैं। अनीता आप ऐसा करिए, आपके बाल बहुत ड्राई लग रहे हैं इस समय, आप सिंपल काले आंवले को भिगो दीजिएगा और भिगोते समय ही उसमें मेथी दाना भिगो डाल दीजिएगा। दोनों को बहुत बारीक पीस के छान लीजिएगा। छानने के बाद जितना मटेरियल निकले उतना ही दही और 2 चम्मच देसी घी पिघला हुआ ऊपर से डाल दीजिएगा। सारे बालों में लगा के मिनिमम 3 आवर्स, मैक्सिमम आपकी जितनी इच्छा जितनी देर रख सकते हो।
हम्म।
इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं कि हमने बहुत देर तक रख लिया तो कोई प्रॉब्लम हुई, जितना ज़्यादा रखेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा करेगा।
हम्म।
और आप ये हफ्ते में 3 बार करेंगे, चौथी बार ऐसा बाल सिल्की होगा कि एक बैंड भी आपके बालों में नहीं टिकेगा।
चलिए बहुत अच्छी बात है कि एक बैंड भी बालों में ना टिके। मैं चाहती हूँ कि पूरे हिंदुस्तान की जो ख- खूबसूरती है वो वापस आ जाए, उनके सबके बाल जो हैं वो ड्राइनेस से हट जाएं और बहुत ही खूबसूरत हो जाए।
यस।
उम्मीद करते हैं अनीता जी आपने अपने सवाल का जवाब सुन लिया होगा। अभी बात करेंगे पूजा के साथ जिन्होंने ग्वालियर से हमें कॉल किया है। जी पूजा, लगता है पूजा का संपर्क हमारे साथ टूट चुका है। अगर कुछ एक ऑयल्स के बारे में मैं जानना चाहूँ कि कौन से ऐसे ऑयल्स हैं जिन्हें घर पे प्रिपेयर किया जा सकता है, जैसे कि अगर सरसों के तेल की बात की जाए तो उसमें कौन से ऐसे हर्ब्स को मिलाकर हम उससे Body Massage कर सकते हैं?
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, देखिए आप फील कर रहे हैं थोड़े से दाने हो रहे हैं, थोड़ा सा घमौरी हो रही है या कुछ भी फील कर रहे हैं, सबसे पहले तो आपको थकान निकालनी है।
हम्म।
हम लेडीज़ इतना टायर्ड रहते हैं, सुबह आँख खुलती है तो आपको फील होगा कुछ सोए नहीं थे, एकदम थका हुआ शरीर है।
जी। जी।
अगर आपकी Body Massage हफ्ते में एक बार हो रही है और कम से कम 2 घंटा आप अपने को दे रहे हैं, सब कुछ भूल करके, क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता, हर लेडीज़ दूसरे में लगी रहती है और अपने को छोड़ करके, और जब, जब अपना एकदम शरीर टूटने लगता है तब इसकी याद आती है।
हम्म। हम्म। जी, खुद को इग्नोर करते हैं।
तो जब जागे तब सवेरा जल्दी जाग जाओ और Body Massage हफ्ते में एक बार ज़रूर करो।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
अब कुछ तेल बनाने की ज़रूरत नहीं है, तुलसी का पाउडर आता है और नीम का पाउडर आता है, उसको तेल में मिला दीजिए, साथ में कच्ची हल्दी डाल दीजिए और इतना कटोरा भर लीजिए बाउल, और ये सोचिए कि इसको हमें सुखाना है बॉडी के अंदर।
जी। जी।
बस उसके पहले आप अपने हा-, पूरा लगाने के बाद नीचे से ऊपर के डायरेक्शन में मसाज लगा दीजिए।
हम्म।
यहाँ लगा, खूब ज़्यादा लगा के दूसरे पर लगाइए, सूखने दीजिए। और पूरा आपका अगर वो तेल ऑब्जर्व हो गया अंदर, आपके पास बॉडी मसाजर सबके पास ही होता है, उसके बाद बस उसी मोमेंट पे गोल गोल आप चलाते जाइए।
जी।
स्पेशली अपने पैरों की तलों की मसाज पे बहुत ध्यान दीजिए, उससे आपको बहुत रिलैक्सेशन मिलता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और जब आप Body Massage करा रहे हैं, कर रहे हैं, कराने के बाद एक फेस पैक सिंपल, कुछ भी नहीं मिलाना, सिंपल मुल्तानी मिट्टी का घोल बना करके लगा लीजिए और साथ में कॉटन रोज़ वाटर में डिप हुआ मोटा एकदम, उसको आइस पे रख के टाइट बेल्ट लगा लीजिए।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जब Body Massage, बॉडी में तेल होगा और आंखों पर कॉटन की पट्टी होगी और यहाँ पे कूल होगा, थॉटलेस हो आप एकदम।
हम्म।
उसके बाद जब आप उठेंगे ना तो इतना हल्का-हल्का फीलिंग होगी, एकदम ज़मीन पे पैर नहीं पड़ते हैं, ऐसा फीलिंग आती है कि इसको बार-बार करेंगे।
बिल्कुल ऐसा लगता है कि हमारे अंदर कोई वज़न ही नहीं बचा। और वैसे मुझे लगता है इन सारे प्रोसीजर को करते वक्त ना जितनी भी दुनिया की टेंशन्स हैं दिमाग में उन्हें दूर कर देना चाहिए। 10 मिनट या 20 मिनट के लिए खुद को भी वक्त देकर खुद के लिए एक अच्छी सी Body Massage ज़रूर परफॉर्म की च-, की जानी चाहिए। अभी बात करेंगे एक और कॉलर के साथ, राशिमा हमारे साथ फोन लाइन पर है। जी राशिमा।
हेलो।
हेलो।
या हाय, मैं राशिमा बोल रही हूँ। गुड आफ्टरनून।
हाय, बताइए।
मैं Payal Sinha से एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ।
हम्म।
मेरी डॉटर है थ्री इयर्स की, तो उसके जो बाल हैं वो बहुत पतले हैं और बढ़ नहीं रहे हैं, कुछ छोटे बाल बाल हैं, तो मुझे समझ ही नहीं आ रहा उसके बालों पे क्या लगाऊँ, प्लस उसकी बॉडी में भी हेयर है वो।
हम्म। चलिए, बहुत छोटी बेटी है, 3 साल की, क्या करेंगे?
राशिमा, आप जो कह रहे हो ना कि बाल नहीं निकल रहे, ये टेंशन बहुत होता है और आप बिलीव कीजिए ऐसे बाल निकलेंगे और कुछ बिना किए।
हम्म।
ये अभी बहुत छोटी है, अभी आप इसके इसमें फिक्स नहीं हो गया कि आप क्या कर रहे हैं, कि इसमें कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है।
जी। हम्म।
आप बस इसके बाल जो आप मुंडन कराते हैं वो आप कराते ज़रूर रहिए, इससे बालों की ग्रोथ पे असर पड़ता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
एक बार दो बार आप करा लीजिए और साथ में बाल, हाँ, जो यहाँ पर आपके रोया है वहाँ पे ये फ़ायदा करेगा। ब्रेड दूध में भिगो करके नीचे से ऊपर के डायरेक्शन में हल्की हल्की मसाज करें।
जी।
साथ में इसके जौ के आटे में हल्का सा दूध का घोल बना करके सिर्फ हाथ पैर में नीचे से ऊपर के डायरेक्शन में लगा के मसाज ना करें, बस नीचे से ऊपर के डायरेक्शन में लगाएँ और लोई करें।
हम्म। हम्म।
ये तीनों चीज़ें करने से बालों के रोआ में तो अंतर आएगा, लेकिन सिर के बाल अपने आप होंगे।
चलिए, लेकिन बिटिया बहुत छोटी हैं, अभी 3 साल की हैं सिर्फ, तो मुझे लगता है काफ़ी सॉफ्टली मसाज होनी चाहिए, एकदम रगड़ना नहीं है उनकी स्किन को, बहुत प्यार से और बहुत ही कोमलता के साथ उनके हाथों पर, उनके पैरों पर मसाज कीजिएगा, जिनसे उनके जो हेयर्स हैं स्किन पर वो कम हो जाएँगे।
हम्म।
अभी बात करेंगे हम नवजोत के साथ, जिन्होंने दिल्ली से हमें कॉल किया है। जी नवजोत। हेलो।
हाँ जी। हाँ जी।
जी गुड आफ्टरनून नवजोत जी।
हाँ जी, मेरे ना बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं।
हम्म।
मेरे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं और फेस पे बहुत ज़्यादा पिंपल्स होते हैं।
आ,
एज कितनी है आपकी?
मेरी थर्टी फाइव।
नहीं, आपके बाल ड्राई रीज़न आपको कुछ समझ में आता है?
35 इयर्स की है।
कुछ केमिकल वगैरह तो नहीं लगता है, डाई कलर एनीथिंग एल्स?
अभी कुछ।
कुछ भी नहीं अप्लाई करती हैं बालों में, इन्होंने कहा। फेस पर भी पिंपल्स हैं बहुत सारे और बाल भी बहुत ड्राई हैं।
अच्छा, बालों में कुछ भी किया नहीं इन्होंने, आपके बाल ड्राई हैं।
नहीं।
देखिए, आप आपको इस्तेमाल कीजिए, आपने जो बताया आपने कभी नहीं किया, इसका प्रोसीजर अलग होता है और जो रेगुलर कर रहे होते हैं उनका अलग होता है।
हम्म।
त्रिफला पाउडर रात में दही में भिगो दीजिए, मॉर्निंग में उसमें फेंटिए उसको थोड़ा सा और उसमें पिघला हुआ देसी घी डालिए चार चम्मच, ठीक है।
हम्म।
इस घोल को एक बार लगाइए, दो घंटे बाद हर्बल शैम्पू कर लीजिए, फर्स्ट स्टेप।
हम्म।
सेकंड स्टेप क्या होगा कि थोड़ी सी मेहंदी को लेकर के बिल्कुल पतली पतली सिर्फ मट्ठे में भिगोएँ, फेंटे मतलब डायरेक्ट फेंटे।
जी।
डायरेक्ट फेंटने के बाद उसमें आप मोटे आंवले की चटनी डाल दीजिए और एक बार वो लगाया पेस्ट हर्बल त्रिफला वाला और एक बार हिना लगाया।
जी।
हफ्ते में ये दो ट्रीटमेंट कीजिए और ऑल द टाइम बाल को बांध के रखिए, हवा ना लगे उसमें, इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा।
हम्म। हम्म, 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 हम्म। चलिए, अभी हमारे पास, अ, मतलब इससे बहुत सारी बातें करनी बाकी है Body Massage के बारे में, लेकिन CallForCare में वक्त हो गया एक और छोटा सा ब्रेक लेने का, तो कहीं मत जाइए, देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिलाए बेहतर आपसे।
अगर आप Body Massage घर पर कर रहे हैं तो कुछ बातों को दिमाग में रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि नंबर वन इज़ कि Body Massage के बाद अपने बॉडी को अच्छे से टोन अप कीजिए, जिससे आप काफ़ी रिलैक्स्ड, काफ़ी एनर्जेटिक फील करते हैं और इसी के साथ साथ इससे आपकी मसल्स भी स्ट्रांग होती हैं और आपकी मसल्स काफ़ी रिलैक्स फील करती है, जिससे आप भी बहुत हल्का महसूस करते हैं। पायल जी, इसी के साथ हम कुछ एक एसएमएस के बारे में बात करते हैं।
हम्म।
सबसे पहला एसएमएस हमें आगरा से भेजा है रिंकू ने। इनके फेस पर काफ़ी पिंपल्स निकलते हैं, तो कुछ इलाज जानना चाहते हैं इसका।
हम्म। रिंकू, मेन आपके पुदीने का रस और नींबू के रस दोनों को मिला करके जितनी ज़्यादा बार आप लगाएंगे उतनी जल्दी फ़ायदा होगा।
चलिए नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है, 38 इयर्स की हैं गीता है न्यू दिल्ली से।
हम्म।
इनके बाल बहुत ही ऑयली हैं और बहुत ही पतले हैं, कोई रेमेडी जानना चाहते हैं।
ऑयली बाल में आप नारियल के तेल में नींबू का रस मिला करके आप मसाज तो करनी करनी है और साथ में जब मेहंदी लगाएं तो उसको सिंपल पानी में भिगोना है और वो भी आंवले के पानी में, उसमें दही बिल्कुल ना डालें।
हम्म। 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 ओके, नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है, 35 इयर्स इनकी एज है, मीता का एसएमएस है। इनकी स्किन बहुत ही ऑयली है और बहुत ही सेंसिटिव भी है। इनके नोज पे भी ब्लैक हेड्स निकल आते हैं और साथ-साथ फोरहेड पर भी आ जाते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
स्किन पर, अ, मैच्योरिटी लाइंस भी अभी से नजर आने लगी हैं।
हम्म, हम्म, फाइन लाइन्स आ रही होंगी।
क्या रेमेडी ले सकती हैं?
लाल सेब को बॉईल करके उसके गूदे में नींबू का रस मिला करके और पूरे चेहरे पे लगा के कोशिश ये करें कि कम से कम 45 मिनट से इसका पेस्ट आपके चेहरे पे लगा रहे और उसके बाद ठंडी बर्फ़ लगा लें, इससे आपको काफ़ी फ़र्क पड़ेगा।
हम्म, हम्म। नेक्स्ट एसएमएस हमारे पास है, लास्ट एसएमएस ये जानना चाहती हैं कि हर्बल शैम्पू किस तरह से बनाएं, रूबी का एसएमएस है।
हम्म, हम्म, हम्म। रीठा, Amla, शिकाकाई इक्वल क्वांटिटी को बॉईल कर लीजिए खूब सारे पानी में काफ़ी देर तक। जब थिक सा पेस्ट हो जाए उसको आप छान लीजिए और छान के बॉटल को फ्रिज में रख लीजिए।
हम्म।
वन थिंग, शैम्पू करने जब जा रहे हैं एक थोड़ा सा शिकाकाई पाउडर डायरेक्ट उसमें एक कटोरी में सिरप लिया, उसमें आपने घोल बना के डाल दिया शिकाकाई पाउडर, या मुल्तानी मिट्टी भी डाल सकते हैं, दोनों में जो आपकी चॉइस हो, और सारे बालों में लगा के लीव इट फॉर 15 मिनट्स। 15 मिनट लगाने के बाद उसमें कोई झाग नहीं उठेगा, उसमें कोई मज़ा नहीं आएगा, लेकिन मज़ा होगा सिर्फ बालों का खूबसूरती का।
चलिए बहुत अच्छी बात है। अभी हम बात करेंगे फोन लाइन पर श्वेता के साथ। जी Shweta,
Hello.
Hello, good afternoon Shweta ji, बताइए।
Good afternoon ma'am.
हम्म।
Ma'am मैं मेरे जो चीक बोन है ना, चीक्स के ऊपर मैम उस पर ना ब्लैक स्पॉट हो गया, वो आईज पे भी आ रहा है।
हम्म, एज कितनी है आपकी श्वेता?
और मैम थर्टी सिक्स है।
ये श्वेता स्पॉट किस चीज़ से आया आपको, कैसे अचानक आया कि कोई?
36 इयर्स की हैं।
मैम धीरे धीरे पहले लाइट था फिर डार्क होता गया, अब डार्क मतलब काफ़ी डार्क में बहुत परेशान हूँ, पूरे फेस पे साइड पे आ रहा है, बैक पे ब्लैक ब्लैक पैचेस हो गए हैं, हैंड्स वगैरह पे।
हम्म, हम्म।
अच्छा, बॉडी पे भी आ रहा है, ब्लेमिशेस के फॉर्म में आ रहा है कि फ्रेकल्स में?
हाँ मैम, जैसे दो साइडों पे चीक्स पे दोनों साइड एक स्पॉट है ब्लैक ब्लैक।
अच्छा, आपने कभी फ्रूट फेशियल कराया, अपने आप किया, कुछ किया?
मैम जब से आपका प्रोग्राम देखा है ना तो तब से मैम मैंने वो ग्लिसरीन वाला भी रात को करती हूँ और सुबह एलोवेरा वगैरह लगा लेती हूँ।
हम्म, गुड।
एक्चुअली मैम वर्क
और ब्लीच तो नहीं कर रहे हो? ब्लीच बिल्कुल भी ब्लीच टच नहीं होना इसमें।
मैम नहीं, ब्लीच नहीं कर रही, एक्चुअली मैं वर्किंग हूँ, मुझे बाहर भी जाना पड़ता है,
अच्छा, देखिए यहाँ पर क्या होता है कि आदमी रिजल्ट एक चाह रहा है कि ये अच्छा हो जाए और प्रॉब्लम्स कितनी सारी हैं, बाहर भी जा रही हैं, अंदर से भी कुछ प्रॉब्लम है, स्ट्रेस लेवल भी है, जॉब का भी टेंशन है, तो वो सारी चीज़ें अंदर से, चेहरा तो मन का दर्पण है, जो कुछ आपके अंदर चल रहा है वो आ रहा है।
ओके। हुँ। बहुत सारे। हुँ। हुँ।
वहाँ पे जाके एक कोई चीज़ रामबाण की तरह इंजेक्शन नहीं लगा देगी, वहाँ पे तो जस्ट वही पीपी वाली बात है, पेशेंस एंड पॉजिटिव सोच के साथ में आप करोगे और बहुत धीरे धीरे, पर ये बात पक्की है कि आता रिजल्ट ज़रूर है।
हुँ। हुँ। जी।
अब आपको, आप जो बता रही नींबू ग्लिसरीन गुलाब जल बिल्कुल करेक्ट है, वो करते रहो।
जी।
एलोवेरा लगा रही हो तब तो वंडरफुल, ये तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन हो गया दोनों का।
हुँ।
लेकिन फ्रूट फेशियल को नियम बना लीजिए, हफ्ते में 3 बार ज़रूर करेंगे।
जी।
आपके पपीते के गूदे की मसाज होगी, उसमें मौसमी का रस मिला करके और उसके पहले आलू का रस लगा के, और साथ में आप सफ़ेद उड़द की दाल में बादाम पीस के मिला करके हफ्ते में 3-4 बार ज़रूर लगा लें।
जी। जी।
ये जब सारी चीज़ें होती रहेंगी तब आपको इसका इफेक्ट समझ में आएगा।
तो आज कौन-सी टिप देना चाहती हैं आप हमारे व्यूअर्स को जो उनके लिए बहुत अच्छी साबित हो?
Body massage. देखिए, आप Body Massage चाहें आप रोज़ करा लें, लेकिन अगर आपके मन पे कोई बोझ है, कोई फ्रस्ट्रेशन, गिल्ट या कोई भी ऐसी गलत जो आपको अंदर फील होता है कि आप गलत हैं, कहीं पे आपके उसका बोझ है, तो आप वो रोज़ Body Massage कराएंगे कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा।
हुँ।
इसलिए पहले मन के बोझ को, गिल्ट को एकदम निकाल करके प्योर प्योर मन को रखते हुए, पूरा भगवान को समर्पित करते हुए आप Body Massage करेंगे, 4 गुना असर मिलेगा।
बिल्कुल, क्योंकि स्पिरिचुअली भी जितना हम हेल्दी फ़ील करते हैं, उतना ही हम बाहर से अच्छे और ग्लोइंग नज़र आते हैं।
और इसीलिए हमने आपको बोला था, आप पार्लर से लौट के आ गए, अगर आपके यहाँ शांति नहीं थी तो आपका वो पैसा भी गया, समय भी गया और कुछ नहीं मिला।
हुँ, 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 बिल्कुल।
इसलिए आपके यहाँ पर और घर ही में मिल रहा है आपको, एक चंदन का तेल, एक सरसों का तेल, 2 तेल आप लेकर के, क्योंकि सरसों के तेल से आप जब मसाज करते हैं तो बॉडी में ताकत आती है, साफ होता है, डेड टिश्यूज हटते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन हाँ एक स्मेल नहीं अच्छी होती है।
हुँ।
तो एक बार आपने कर लिया सरसों के तेल की मसाज, सेकंड ट्रिप में आपने लिया चंदन के तेल की मसाज।
हुँ। हुँ, हुँ। जी।
और चंदन का तेल तो आप पूरे साइड्स में, बालों में और ऊपर भी लगा सकते हैं, इससे आपको स्मेल भी अच्छी आ जाएगी। तो ये ऑल्टरनेट करके बैलेंस, वही संतुलन हर जगह बनाना है।
हुँ। हुँ।
इससे साफ हुआ, उससे खुशबू अच्छी मिली, और दोनों को मिला के तन मन दोनों सुंदर हो गया।
जी। चलिए, बहुत अच्छी बात है कि जो सरसों का तेल है और चंदन का तेल है, काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है।
<laughs> हाँ,
कोई और भी खज़ाने में आपके टिप है जो आप देना चाहती हैं? कोई और तेल भी इसमें हेल्पफुल साबित हो सकता है?
हमारा ये मानना है कि अगर आप Body Massage जब भी करिए पहले पूरा उपटन लगा दीजिए, तो डबल पर्पस सॉल्व होता है, समय भी बचाइए, पैसा भी बचाइए।
हुँ। हुँ, हुँ। जी।
तब लेडीज की तारीफ है कि आपने कुछ किया, जाके खर्चा कर दिया तो क्या किया, कुछ नहीं किया।
चलिए। एग्ज़ैक्टली क्योंकि लेडीज़ अक्सर ऐसा करती हैं, खर्चा तो कर दिया लेकिन मन फिर भी रिलैक्स फ़ील नहीं करता।
<laughs> हाँ, मन नहीं रिलैक्स है, फ्रस्ट्रेशन दिख रहा है चेहरे पे।
बिल्कुल ठीक। एग्ज़ैक्टली बिल्कुल ठीक कहा।
<laughs>
तो खुद को रिलैक्स फ़ील कराना बहुत इम्पोर्टेंट है, लेकिन साथ-साथ अपने मन को भी अंदर से रिलैक्स फ़ील कराना बहुत इम्पोर्टेंट होता है। पायल जी, आप यहाँ पर आईं, इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
Thank you.